Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है, write the importance of ciliary muscles in the human eye, name the defect of vision that arises due to gradual weakening of the ciliary muscles in old age, what type of lenses are required by the persons suffering from this defect to see the objects clearly. तो इस क्वेश्चन का मतलब है कि इंसान की आंखों में, ह्यूमन आई में जो ciliary muscles होते हैं उसका क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्व है, और old age में यानी कि बुढ़ापे में जो ciliary muscles हैं वो धीरे-धीरे कमजोर हो जाती है समय के साथ, तो उस वजह से जो देखने में जो डिफेक्ट हो जाता है, जो परेशानी होती है, जो समस्या हो जाती है, वो कौन सी समस्या हो जाती है, और इस डिफेक्ट से जो इंसान परेशान हो रहा है तो उसको किस टाइप के लेंस की जरूरत होती है ताकि वो ऑब्जेक्ट्स को, चीजों को क्लियरली साफ-साफ देख सके। तो चलिए समझते हैं इसको आंसर से। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, ह्यूमन आई वाली वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया था कि जो ciliary muscles होते हैं वो लेंस के ऊपर और नीचे दोनों साइड पे होते हैं, और ये जो लेंस होते हैं इन्हीं की वजह से हमको कोई भी चीज क्लियरली दिखाई देती है। तो जो ये लेंस होते हैं, इन लेंस का कर्वेचर होता है, कर्वेचर यानी कि जो शेप होता है इस तरीके से होता है, राइट। तो नॉर्मली तो वो इस टाइप से होते हैं, लेकिन अगर इसके ऊपर जो ciliary muscles होती है यहाँ पे और नीचे पे भी, अगर ये जब प्रेशर डालती है तो ये थोड़ा सा इस तरीके से ज्यादा बेंड हो जाता है, बीच में थोड़ा सा मोटापा बढ़ जाता है, इसका ज्यादा चौड़ा दिखने लगता है। तो इस तरीके से कर्वेचर को जो एडजस्ट कर सकता है वो ciliary muscles होते हैं। और वही चीज यहाँ पे लिखी हुई है कि आई के जो लेंस होते हैं उनके कर्वेचर को एडजस्ट करने का काम जो है वो ciliary muscles करता है। एंड इनके कर्वेचर को एडजस्ट करने से होता यह है कि जो इनकी फोकल लेंथ होती है वो भी चेंज हो जाती है। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, जैसे जैसे old age बढ़ते जाती है, बुढ़ापा आते जाता है, तो उस वजह से जो ciliary muscles हैं वो कहीं ना कहीं कमजोर हो जाते हैं। तो इस डिफेक्ट को या इस समस्या को जो नाम दिया गया है, जो प्रॉब्लम को नाम दिया गया है, वो है प्रेसबायोपिया। तो अब बात आती है कि इस डिफेक्ट को, इस समस्या को दूर कैसे करेंगे, तो उसके लिए बायफोकल लेंस आते हैं। आपने देखे होंगे स्टूडेंट्स, इस टाइप के लेंस जो है वो मार्केट में आपने देखे होंगे, जहां पे दो टाइप के ग्लास यूज होते हैं, जहां पे दो टाइप के लेंस यूज होते हैं, एक दूर की चीजों को साफ-साफ देखने के लिए और एक पास की चीजों को देखने के लिए। ओके, ये एक लेंस है और एक ये लेंस है। ये ऊपर वाला लेंस जो आप देख रहे हैं ये दूर की चीजों को देखने के लिए यूज होता है, और जो ये आप लेंस देख रहे हैं ये पास की चीजों को क्लियरली देखने के लिए यूज होता है। तो इस टाइप के बायफोकल लेंसेज का यूज होता है प्रेसबायोपिया की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।